Hello guys, welcome to Amresh Vishwakarma classes and uh, today I am going to uh, teach you uh, decomposition reactions for class 10th and uh, ये जो रिएक्शन है ये चैप्टर वन chemistry के से रिलेटेड है जिसका नाम है chemical reaction and इक्वेशन। तो आज की वीडियो हम लोग पढ़ेंगे Decomposition reaction क्या होता है, Decomposition reaction जानेंगे, type type of decomposition reaction जानेंगे, इसका यूज जानेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं Decomposition reaction क्या है। A reaction in which a single component breaks down to produce two or more simpler substances. ये Decomposition reaction एक ऐसा रिएक्शन है जिसके अंदर एक कंपाउंड होता है, यानी कि आप कहेंगे रिएक्टेंट एक होगा। अब वो रिएक्टेंट क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा, रिएक्टेंट में रिएक्टेंट टूटेगा और टूटकर दो से दो या दो से ज्यादा हमें प्रोडक्ट बनाएगा। यानी कि आप ध्यान दीजिए कि एक हमारे पास रिएक्टेंट होगा। अब ये रिएक्टेंट सपोज कीजिए कि ए रिएक्टेंट है, अब ये एक रिएक्टेंट है ना, ये एक रिएक्टेंट जो है टूटेगा और टूटकर दो या दो से ज्यादा हमारा प्रोडक्ट बनेगा। इस रिएक्शन को बोलेंगे Decomposition reaction. Decomposition reaction को आप दूसरी तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं, लाइक कि इसमें कंपाउंड क्या होता है ना, कंपाउंड कंपाउंड क्या होता है, वो डिकम्पोज होता है, वो टूटता है और टूटकर छोटे छोटे दो या दो से ज्यादा सब्सटेंस यानी कि प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है, उसको बोलते हैं Decomposition reaction. लाइक यहाँ पर सब्सटेंस देख, यहाँ पर कंपाउंड है एक्स वाई, और एक्स वाई ब्रेक डाउन हो गया, ब्रेक डाउन होकर इसका एक्स अलग और वाई अलग हो गया, यानी कि आप सिंग देखिए सिंगल रिएक्टेंट होता है इसके अंदर। Decomposition reaction को समझना बहुत ही आसान है, इसके अंदर सिंगल रिएक्टेंट होगा जबकि प्रोडक्ट दो या दो से ज्यादा होगा, तो वो Decomposition reaction है। अब ये जो ब्रेकिंग ऑफ कंपाउंड, ये कम, ये टूटा, मैंने बोला कि ये टूटता है और टूटकर दो या दो ज्यादा प्रोडक्ट बनाते हैं, तो ये अपने आप को टूटेगा नहीं, इसके लिए कोई ना कोई हमें, इसको ब्रेक डाउन कराने के लिए कोई ना कोई हमें कैरियर चाहिए। मतलब कुछ ऐसी चीजें होती है जो इसको ब्रेक डाउन करती है। वो चीजें क्या-क्या हो सकती है, वो चीजें लाइट हो सकती है, वो चीजें इलेक्ट्रिसिटी हो सकती है, ठीक है, और वो चीजें जो होती है वो टेम्परेचर हो सकती है। तो ये तीन चीजें जो होते हैं, ये तीन चीजों के कारण ही Decomposition reaction होता है। या तो हम इसके थ्रू लाइट पास कराएँगे, या तो इलेक्ट्रिसिटी पास कराएँगे, या तो इसको हम टेम्परेचर देंगे, हीट करेंगे, तब जाके ये ब्रेक डाउन होकर एक्स और वाई में सेपरेटली वो डिवाइड हो जाएगा। तो ये तीन चीजें की प्रेजेंस में ही Decomposition reaction होता है। तो आप कह सकते हैं, एक अगला टॉपिक हमारा ये होगा कि the way ways in which decomposition reaction takes place. Decomposition reaction कितने तरीकों से होता है, तो इसको कराने के लिए तीन चीज रिस्पॉन्सिबल हैं। एक तो ये होता है with the help of heat, heat की मदद से होगा, और दूसरा जो होगा इलेक्ट्रिसिटी की मदद से होगा, और तीसरा जो होगा लाइट यानी कि सनलाइट की मदद से ये होगा।
तो अगर Decomposition reaction हीट की मदद से होता है तो उसको कहते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस या इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। फिर से याद रखिए, Decomposition reaction अगर को कराने के लिए अगर हमें हीट की जरूरत है तो उसको कहेंगे इलेक्ट्रोलाइसिस या उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। अब इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस डिकम्पोजिशन क्या है, इसका तो बारे में आप बेसिक चीजें जान गए होंगे कि ऐसा Decomposition reaction जिसको कराने के लिए हमको इलेक्ट्रिक करंट चाहिए, मतलब हम कंपाउंड से इलेक्ट्रिक करंट पास कराएँगे, इलेक्ट्रिक करंट पास कराएँगे तब वो कंपाउंड होगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा, ब्रेक डाउन होने के बाद अलग-अलग प्रोडक्ट में वो हमें सेपरेट होकर मिलेगा। यानी कि ऐसा Decomposition reaction जिसको कराने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत है, हम इलेक्ट्रिसिटी को पास कराते हैं उस कंपाउंड से और कंपाउंड ब्रेक डाउन होके ब्रेक डाउन इनटू टू और मोर प्रोडक्ट बन जाता है। इलेक्ट्रोलाइसिस वर्ड का मतलब होता है स्टूडेंट, ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रिक करंट, लाइसिस का मतलब होता है स्टूडेंट ब्रेक डाउन। अब एग्जाम्पल देखते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस या इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन का एग्जाम्पल देखते हैं स्टूडेंट। जैसे ये वाटर है, प्योर वाटर नहीं, ये एसिडिफाइड वाटर है। प्योर वाटर गुड कंडक्टर नहीं होता, ठीक है student, pure water good conductor नहीं होता है। तो ये क्या है, एसिडिफाइड वाटर, मतलब इसके अंदर थोड़ी सी अमाउंट ऑफ एसिड है, जिसके कारण क्या हो, ये कंडक्टर है। क्योंकि अगर हम प्योर वाटर यहाँ लेंगे तो वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, तो वहां पर इलेक्ट्रिक करंट पास कराएँगे तो फिर ये डिसोसिएट, मतलब इसका हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग अलग नहीं हो पाएगा। तो यहाँ हम लेते हैं एसिडिफाइड वाटर, इसका मतलब कुछ ड्रॉप इसमें क्या है, कुछ ड्रॉप इसमें एसिड की है, और इससे करंट जब पास कराते हैं तो वाटर के अंदर कंपोनेंट क्या होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये दोनों आपस में सेपरेट हो जाता है, अलग हो जाता है। तो एक देखो रिएक्टेंट सिंगल था, एक रिएक्टेंट जिससे करंट पास कराएँ, दो से दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट बनाएगा, ये आपका कहलाया Decomposition reaction. और ये Decomposition reaction कराने वाला कौन है, इलेक्ट्रिक करंट है, इसलिए इसको बोलेंगे इलेक्ट्रोलाइसिस या इलेक्ट्रोलाइटिक Decomposition reaction. अब स्टूडेंट हम लोग दूसरा एग्जांपल लेते हैं NaCl, सोडियम क्लोराइड। अगर ड्राई NaCl लेते हैं that is bad conductor of electricity, वो जो है बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है और फिर वो आयन में डिसोसिएट नहीं होगा, आयन में नहीं टूटेगा। तो हमें जो सोडियम क्लोराइड यहाँ लेना है वो मोल्टेन लेना है, पिघला हुआ लेना है या एक्वस पानी के साथ उसका सोल्यूशन बनाकर लेना पड़ेगा। और उससे इलेक्ट्रिसिटी जब पास कराएँगे ना तो NaCl का जो कंपोनेंट है सोडियम और क्लोरीन, ये दोनों अलग अलग हो जाएगा। तो ये क्या हुआ, Decomposition reaction हुआ और electric current is needed here, that is why it is called electrolysis या इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। उसी तरह से एलुमिना इसको बोलते हैं student, A L two O three, aluminium प्राप्त करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल पढ़ेंगे तो वहां इसके बारे में डिटेल से बात करी जाएगी। तो A L two O three जो है, जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिना बोलते हैं इसको, ये भी हमें मोल्टेन फॉर्म में लेना पड़ेगा। तो और करंट जब पास कराते हैं तो ये एल्यूमिनियम इसका ऑक्सीजन अलग-अलग, अ, सेपरेट हो जाता है, तो ये भी Decomposition reaction है और करंट की जरूरत है इसके अंदर, तो इसको बोलेंगे इलेक्ट्रोलाइसिस या इलेक्ट्रोलाइटिक Decomposition reaction. अब स्टूडेंट्स के बाद हम लोग पढ़ेंगे थर्मल डिकम्पोजिशन या थर्मोलाइसिस।
थर्मल Decomposition reaction और थर्मोलाइसिस क्या आता है स्टूडेंट? यानी कि ऐसा डिकम्पोजिशन रिएक्शन जिसमें कंपाउंड को तोड़ने के लिए हमको हीट देना पड़े, कंपाउंड को तोड़ने के लिए हमें हीट देना पड़े, उसको बोलेंगे थर्मल डिकम्पोजिशन और थर्मोलाइसिस बोलते हैं। ठीक है, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, इसको लाइमस्टोन भी बोलते हैं, मार्बल भी बोलते हैं। जब इससे हीट पास कराएँगे तो सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड, इसको क्विक लाइम भी बोलते हैं या अनसेलेक्ट लाइम भी बोलते हैं, वो बनता है। और यहाँ पर एक गैस बनती है कार्बन डाइऑक्साइड। बगल में आप ऐसा भी दे सकते हैं क्योंकि ये गैस फॉर्म में बना। तो ये देखो, इस चीज को, इसको ब्रेक डाउन करने के लिए हमें क्या चाहिए, हीट चाहिए। तो जब हम किसी भी कंपाउंड को ब्रेक तोड़ने के लिए हीट लेते हैं तो उसको बोलेंगे थर्मल Decomposition reaction. और ये आप यहाँ याद रखिए, ये हीट की जरूरत इसको है, तो ये आपका इंडोथर्मिक भी है। क्या है ये? इंडोथर्मिक है, इंडोथर्मिक chemical reaction भी है। आप पढ़े हैं कि ऐसा रिएक्शन जिसमें हीट की जरूरत होती है, हीट एब्जॉर्ब होता है, तो ये इंडोथर्मिक रिएक्शन भी आपका है। और साथ साथ जो है हीट की, हीट की वजह से ही ये ब्रेक डाउन हुआ अपने, अ, प्रोडक्ट में, दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट में, इसलिए इसको थर्मल डिकम्पोजिशन या थर्मोलाइसिस भी बोलेंगे। और भी स्टूडेंट बहुत सारे हम लोग एग्जाम्पल लेंगे इस पर, जैसे पोटेशियम क्लोरेट से हीट पास कराएँगे तो पोटेशियम क्लोराइड प्लस ऑक्सीजन बनेगा। लेबोरेटरी में, लैब में ऑक्सीजन बनाने का सबसे बेस्ट तरीका यही है स्टूडेंट, इसी मेथड से, अ, लेबोरेटरी में ऑक्सीजन तैयार किया जाता है। यानी कि this is the best one method to produce oxygen, यानी कि we call it oxygen preparation method. ये भी एग्जाम्पल है किस चीज का, थर्मोलाइसिस का ही एग्जाम्पल है, यानी कि थर्मल डिकम्पोजिशन का एग्जाम्पल है। इसके बाद स्टूडेंट देखते हैं फेरिक हाइड्रोक्साइड। फेरिक हाइड्रोक्साइड को हीट देंगे तो वो फेरिक ऑक्साइड प्लस वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि ये कंपाउंड ब्रेकडाउन हुआ ड्यू टू हीट और अलग-अलग प्रोडक्ट बने। ये भी थर्मोलाइसिस का एग्जाम्पल हुआ। यहाँ hydrated oxalic acid, oxalic acid जो होता है वो टमाटर में पाया जाता है स्टूडेंट, टोमेटो में, और हाइड्रेटेड है मतलब इसके अंदर कुछ वाटर के मॉलिक्यूल्स होंगे, या दो मॉलिक्यूल्स वाटर इसके अंदर है। अब इसको हीट देंगे तो इसका वाटर मॉलिक्यूल्स क्या होगा, वेपर बन के सेपरेट होकर अलग हो जाएगा और H two C two O four यहाँ मिल जाएगा और वाटर वेपराइज होकर अलग हो जाएगा। तो ये भी एक एग्जाम्पल हुआ आपका, ये आपका बन गया ऑक्जेलिक एसिड और उसमें का वाटर मॉलिक्यूल जो वो अलग हो गया। तो ये भी एग्जाम्पल हो गया आपका थर्मल Decomposition reaction का, यानी कि थर्मोलाइसिस का। स्टूडेंट एक प्रोसेस होता है कैल्सिनेशन का प्रोसेस होता है। जब एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल पढ़ेंगे कि ओर से मेटल कैसे तैयार होता है, तो वहाँ एक प्रोसेस होता है कैल्सिनेशन का। तो यहाँ कैल्सिनेशन में भी क्या होता है ना, कैल्सिनेशन भी एक क्या है, कौन सी, अ, रिएक्शन है, तो कैल्सिनेशन भी जो है वो आपको थर्मोलाइसिस रिएक्शन है। कैसे कैल्सिनेशन होता क्या है पहले वो जान लीजिए कि ओर जो होता है ना, ओर को गर्म किया जाता है, ठीक है ना, ओर को गर्म किया जाता है एब्स-, अ, एयर के एब्सेंस में। तो जैसे calcination process particularly carbonate ore के लिए इस्तेमाल होता है। कार्बोनेट को गर्म करते हैं, है ना, विदाउट एयर, एयर के एब्सेंस में तो वो ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, जैसे calcium C S O three calcium carbonate. अब इसको गर्म करते हैं तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है without the without the presence of air. तो ये क्या हुआ, एक तरह से ये कार्बोनेट और हो गया और ये ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया। फिर इसको आगे प्रोसेस करके यहाँ से कैल्शियम अलग निकाल लेंगे। तो ये एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल है, हम वहाँ डिस्कस करेंगे। बस आप यहाँ जानिए कि कैल्सिनेशन एक प्रोसेस होता है और calcination is also the example of thermolysis. यहाँ इसकी मदद, ये कैल्शियम कार्बोनेट से हम कैल्शियम गेन करते हैं, कैल्शियम एक्सट्रैक्ट करते हैं, उत्पन्न करते हैं। और ये जो हो गया कैलामाइन, इसको बोलते हैं Z N C O three. तो जिंक कार्बोनेट, इसको ये भी कार्बोनेट और है, इससे इससे भी जो प्रोसेस होगा उसको कैल्सिनेशन बोलेंगे। कैल्सिनेशन क्या है? कैल्सिनेशन का इस प्रोसेस है जिसमें कार्बोनेट और को ऑक्साइड में कन्वर्ट करते हैं। कैसे? By heating it in the in the absence of air. इसको गर्म करते हैं हवा के बगैर। तो इसको हवा के बगैर गर्म करेंगे तो जिंक ऑक्साइड बन जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाएगा। अब ये स्टूडेंट आप देखिए, यहाँ काफी इंपॉर्टेंट चीज आपको मैं बताने जा रहा हूँ। जिंक ऑक्साइड को कहते हैं फिलोसोफर उल। अब क्या रीजन है, क्यों कहते हैं फिलोसोफर उल, आप इसको आप सर्च करें, इसको जानने की कोशिश करें और जो है ना कमेंट बॉक्स में इसके बारे में बताएँ कि क्यों कहते हैं जिंक ऑक्साइड को फिलोसोफर वुल। तो ये दोनों एग्जाम्पल हैं, दोनों प्रोसेस को कहेंगे calcination and calcination is also the example of thermolysis, यानी कि थर्मोलाइटिक Decomposition reaction. इसके अलावा स्टूडेंट और भी एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, जैसे लेड नाइट्रेट जो व्हाइट कलर का होता है, इसको जब हम गर्म करते हैं तो लेड ऑक्साइड बनता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनता है और ऑक्सीजन बनती है। ये ब्राउन कलर का होता है, ये भी हमें ब्राउन कलर में मिलता है। तो ये भी देखो एक कंपाउंड टूटकर तीन प्रोडक्ट बना रहा है, मतलब मोर देन टू बना रहा है। ये Decomposition reaction है और हीट की जरूरत है, इसलिए थर्मल Decomposition reaction है, ये थर्मोलाइटिक Decomposition reaction है। इसके बाद स्टूडेंट हम लोग देखते हैं अमोनियम डाइक्रोमेट। अब ammonium dichromate N H four whole twice C R two O seven solid form में है। ये ऑरेंज कलर का होता है और जब इसको गर्म करते हैं तो नाइट्रोजन, क्रोमियम, क्रोमियम ट्राइऑक्साइड और वाटर बनता है। ये कलरलेस होता है, ये ग्रीन कलर का होता है। यहाँ भी देखो सिंगल सा कंपाउंड तीन प्रोडक्ट बना रहा है with the help of heat. तो ये भी एग्जाम्पल हो गया थर्मोलाइसिस यानी कि थर्मोलाइटिक Decomposition reaction का स्टूडेंट। अब हम लोग स्टूडेंट ये जानने की कोशिश करेंगे, अब हम लोग स्टूडेंट ये जानने की कोशिश करेंगे कि photo thermo photo decomposition reaction क्या होता है, जिसको फोटोलाइसिस बोलते हैं। तो ऐसा Decomposition reaction जो सनलाइट के हेल्प से होता है, सनलाइट के हेल्प से भी कंपाउंड होते हैं, टूट कर दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको बोलते हैं फोटो Decomposition reaction या फोटोलाइसिस बोलेंगे। जैसे एजीसीएल मतलब हो गया ये सिल्वर क्लोराइड। अब सिल्वर क्लोराइड व्हाइट कलर का होता है, सनलाइट पास कराते हैं तो सिल्वर अलग है, क्लोरीन अलग हो जाता है, ये ग्रे कलर का होता है। फिर A G B R silver bromide, ये लाइट येलो कलर का होता है, सनलाइट पास कराते हैं तो ये सिल्वर अलग और ब्रोमीन अलग, ये ग्रे कलर का, ये ब्राउन कलर का हमें मिलता है। तो देखो ये टूट रहा है, ये भी टूट रहा है, टूट कर दो प्रोडक्ट बनाया, दो प्रोडक्ट बनाया, तो किसके कारण ये हुआ? सनलाइट के पास कराने से, लाइट के पास कराने से हुआ ना। तो जब लाइट के पास कराने से कोई कंपाउंड टूटकर दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट बनाएगा ना, उसको बोलेंगे फोटो डिकम्पोजिशन रिएक्शन या फोटोलाइसिस बोलेंगे उसको। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे ये है हाइड्रोजन पेरोक्साइड H2O2। अब हाइड्रोजन पेरोक्साइड से भी हम जब सनलाइट पास कराते हैं तो वाटर और ऑक्सीजन हमें मिलता है, और ये भी एक एग्जाम्पल हो गया आपका किसका, फोटोलाइसिस का, यानी कि फोटो Decomposition reaction का। तो अभी अभी हम लोगों ने देखा कि AgCl और AgCl से सनलाइट पास कराएँ तो ब्रेक डाउन हो गया अपने दो प्रोडक्ट में। AgBr silver bromide का भी वही हुआ, H2O2 hydrogen peroxide का वही हुआ। इस, इन तीनों को क्या कहेंगे, ये तीनों पर सनलाइट मिलते ही ये क्या हो गया, अपने आ, आ, दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट में डिवाइड हो गया। तो इनको कहेंगे कि फोटो सेंसिटिव कंपाउंड है, मतलब लाइट के प्रेजेंस का इस पर इफेक्ट पड़ता है और ये कंपाउंड जो है अपने पार्ट्स में अलग हो जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स में अलग हो जाते हैं। अब देखेंगे कि ये जो था Ag, AgCl break होकर क्या बनाता था, Ag plus Cl two, इसको बैलेंस कर लीजिए हम लोग। और फिर हम लोग पढ़े थे AgBr, AgBr2, वो ब्रेक हुआ था तो Ag plus Br two बनाया था। ये दो रिएक्शन स्टूडेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों रिएक्शन का यूज किया जाता है। इन दोनों रिएक्शन को हम लोग यूज करते हैं, दोनों रिएक्शन को यूज करते हैं ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज करते हैं। एक और हम लोग एग्जांपल लेते हैं फोटोलाइसिस का, जैसे silver iodide. Silver iodide green, greenish yellow होता है, हरा पीला दिखता है ये। इस पर जब हम यूवी यानी कि सनलाइट भेजते हैं तो एजी यानी कि सिल्वर ग्रे कलर का अलग मिलता है हमें और आयोडीन पर्पल कलर का अलग हो जाता है। तो ये, ये भी आप ए जी आई को सनलाइट से पास कराएँगे तो A G plus I two, इसको बैलेंस कर लीजिए टू टू। तो ये तीन जो रिएक्शन है ना, इन तीनों रिएक्शन का यूज किया जाता है ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में। सो स्टूडेंट, हम लोगों ने देखा कि Decomposition reaction, Decomposition reaction कब कब होता है, तो तीन चीजों से होता है, इसलिए उसके तीन पार्ट हो जाते हैं। तीनों पार्ट को हमने एग्जाम्पल के थ्रू देखा। अभी इसमें हम लोग देखते हैं कि, कि, कि Decomposition reaction ज्यादातर क्या होता है ना, Decomposition reaction ज्यादातर एंडोथर्मिक होता है। इंडो मोस्टली Decomposition reaction होते हैं वो एंडोथर्मिक होते हैं। इसका मतलब कि आप देखे हो कि बहुत सारा Decomposition reaction है जिसको हीट की जरूरत पड़ती है, है ना, और उसको एनर्जी की जरूरत पड़ती है, चाहे वो एनर्जी उसको हीट के रूप में मिले या लाइट के रूप में मिले या इलेक्ट्रिसिटी के रूप में मिले, कोई भी Decomposition reaction ऐसा नहीं है, मतलब कि जो हीट के बगैर होगा। तो सभी को हीट की ज़रूरत पड़ती है, वो हीट उसको अलग अलग फॉर्म में मिलता है in the presence of heat वो हीट एनर्जी जो है उसको हीट के फॉर्म में, वो उसके लाइट के फॉर्म में और इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में उसको मिलता है। और एक्चुअली क्या होता है कि हम लोग हीट लाइट ये जो एनर्जी क्यों देते हैं, क्योंकि ये जो क्या करता है ना, ये कंपाउंड के अंदर जो बॉन्ड है ना, उस बॉन्ड को तोड़ता है और बॉन्ड को तोड़कर जो है, तोड़ता है, जिसके कारण क्या होता है कि वो कंपाउंड टूट जाता है, टूटकर दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाता है। यहाँ देखेंगे Decomposition reaction में स्टूडेंट क्या होता है कि कंपाउंड टूटकर दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाता है, जबकि कॉम्बिनेशन रिएक्शन में क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट आपस में मिलकर एक प्रोडक्ट, दो रिएक्टेंट मिलकर आप एक प्रोडक्ट बनाता है। यानी कि डिकम्पोजिशन में चीज़ें टूटती है और कॉम्बिनेशन में चीज़ें जुड़ती है। तो ये दोनों प्रोसेस क्या हुआ स्टूडेंट, ये दोनों प्रोसेस जो हुआ ना एक दूसरे के अपोजिट हुए। सो, आज का वीडियो का लास्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं स्टूडेंट। हम लोग पढ़ेंगे Decomposition reaction का यूज। तो Decomposition reaction का यूज सीमेंट बनाने में, कैल्शियम ऑक्साइड बनाने में, और जो यहाँ पर ध्यान देंगे हम लोग और से, ऑक्साइड से, क्लोराइड से मेटल को गेन करने में, प्राप्त करने में, एसिड इंडाइजेशन से, एसिड इंडाइजेशन से रिलीफ के लिए, है ना, और थर्माइट वेल्डिंग के लिए, ये सब हम लोग यूज करते हैं किसका, Decomposition reaction का। तो हम इन सभी को वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे अगली वीडियो में कि कैसे हम सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे, इसके बारे में, इसके बारे में, इसके बारे में, इसके बारे में। तो आज की वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में Decomposition reaction का यूज होता है। अगली वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे Decomposition reaction का इन चारों चीज़ों में यूज होता है, उनको जानेंगे। थर्माइट वेल्डिंग क्या है या relief from the acid indigestion क्या है। सो गाइस आज की वीडियो इतना ही। Thank you for watching and thank you for your support.